Hello friends, welcome to Royal Study. Friends, आज के इस वीडियो में हम केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाओं के बारे में महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है वो डिस्कस यहाँ पे करेंगे। देखिए, यहाँ पे महत्वपूर्ण जो जो योजना जो चलाई गई है केंद्र सरकार के द्वारा, उनके बारे में ही डिस्कस करेंगे। जो मोस्ट आईएमपी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए, वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे और उनसे संबंधित क्वेश्चन भी हम करने की कोशिश करेंगे, जिससे आपका जो टॉपिक है पूरा कवर हो जाएगा। और यहाँ से बिल्कुल आपके एक नंबर का जो क्वेश्चन है, एक से दो नंबर का आपका क्वेश्चन बिल्कुल इस टॉपिक से आपका बनने वाला है, तो बिल्कुल भी इस टॉपिक को स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण जो योजना है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो टॉप 25 जो क्वेश्चन है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन जैसा कि सो रहा है, हाल ही में प्रधानमंत्री कर्मयोगी मानधन योजना कब से शुरू की गई है? अब देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि कर्मयोगी मानधन जो योजना है कब से स्टार्ट की गई है। तो ये जो स्टार्ट की गई है ये प्रधानमंत्री ने की है और प्रधानमंत्री के नाम से ही है। जुलाई 2019 में ये स्टार्ट की गई है। तो जुलाई का नाम भी आप याद रखिए, कभी कहीं किसी में सन पूछे जाते हैं, किसी में नहीं पूछे जाते, बट जो है किसी में डेट भी पूछी जाती है। तो जिसमें आईएमपी ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसमें हमने डेट भी कवर की है और जिससे यहाँ पे मंथ से जो कि काम चल जाएगा उसमें हमने यहाँ से जो कि जुलाई भी लिया है। तो जुलाई 2019 बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा। ये कर्म योगी मानधन योजना स्टार्ट की गई थी जुलाई 2019 में। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत कितने रुपए तक कार्तिक पेंशन दिया जाएगा? अब देखिए कितने रुपए का जो कि वार्षिक पेंशन दिया जाएगा, सॉरी क्षमा चाहेंगे, कार्तिक नहीं वार्षिक पेंशन है ये। और कितने रुपए का वार्षिक पेंशन दिया जाएगा, तो इसमें दिया जाएगा तीन हज़ार रुपये का। बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका जो कि सही है आंसर। और इसमें तीन हज़ार रुपये का जो कि वार्षिक पेंशन भी दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपका काफ़ी महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है याद रखिए थोड़ा सा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का वर्णन अंतरिम बजट में किसके द्वारा किया गया था? अब देखिए इसका जो बजट में किसके द्वारा किया गया था वर्णन, तो ये जो किया था वो किया था आपका पीयूष गोयल जी ने, जिन्होंने बजट पेश किया था। तो यहाँ पर आपको ये भी याद रखना है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दीजिए। आपको हमारा प्रयास अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल आपको वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में नए मंत्रालय जल शक्ति मंत्रालय का निर्माण हुआ है। देखिए अभी हाल ही में नए मंत्रालय बना है एक जल शक्ति मंत्रालय के नाम से, इसका जो कि निर्माण हुआ है और ये दो मंत्रालयों का विलय करके बनाया गया। अब ये आपको बताना है कि किन दो मंत्रालयों का विलय करके ये बनाया गया है। तो ये जो बनाया गया है जल संसाधन नदी विकास और गंगा कायाकल्प मंत्रालय तथा पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय, इन दोनों मंत्रालयों को मिलाकर दो जो कि एक जल शक्ति मंत्रालय का निर्माण हुआ है। दो मंत्रालय से एक मंत्रालय बनाए गए, ये भी आपको याद रखना है। उपरोक्त सभी ऑप्शन से यहाँ पर आपका राइट आंसर आ जाएगा, उपरोक्त दोनों।
आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, जनधन योजना की शुरुआत कब हुई थी? ये भी काफ़ी ज़्यादा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में देखने को मिल चुके हैं, तो इसलिए इनको भी आप याद रख सकते हैं। अब जनधन योजना की स्टार्ट हुआ था 28 अगस्त 2014 से स्टार्ट की गई थी जनधन योजना, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। प्रधानमंत्री जनधन यो-, योजना है ये 28 अगस्त 2014 से स्टार्ट हुई थी। फ्रेंड्स, यदि आप RRB group D, NTPC group D कोई भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी टेस्ट सीरीज खरीदने पर पूरी 40% की छूट चल रही है, तो आप हमारे कूपन कोड R O Y J G O V four zero को यूज करके टेस्ट सीरीज परचेस कर सकते हो और डिस्काउंट का पूरा लाभ उठा सकते हैं। इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, वहाँ से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो और डिस्काउंट का पूरा लाभ उठा सकते हैं, जिससे आप जो अपनी तैयारी और बेहतर कर पाएंगे। तो अगला क्वेश्चन है, स्किल इंडिया मिशन की शुरुआत कब से हुई थी? अब स्किल इंडिया मिशन की जो शुरुआत हुई थी वो 2 अगस्त 2014 से हुई थी। ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ऐसी ही योजना हम कवर कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर जो आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो 2 अगस्त याद रखिए थोड़ा सा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? अब मेक इन इंडिया की अगर बात की जाए तो इसकी शुरुआत हुई थी दो दिस-, जो कि 2 सितंबर 2014 को, तो ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। 2 सितंबर 2014 को स्टार्ट हुई थी। ट्रिकी वे में भी आप याद रख सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि मैं ट्रिकी वे में आपको लेके आऊँ तो बिल्कुल आप कमेंट करके बता सकते हैं। एक बार अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो हर वीडियो में आपके लिए ट्रिकी वे में लाने की कोशिश करूँगा, जिसके माध्यम से आप आसानी से पूरी जो कि, अ, करंट अफेयर है आसानी से याद कर पाएंगे। तो देखिए, स्वच्छ भारत मिशन की शुरुआत कब से हुई थी? अब देखिए, स्वच्छ भारत मिशन की जो स्टार्ट हुआ था, ये स्टार्ट किया गया था, कब किया गया था? I hope कि इसका राइट आंसर तो आप सभी को पता ही होगा। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए, 2 अक्टूबर 2014। महात्मा गांधी जी के, अ, जो कि पुण्य, अ, यहाँ पर जयंती के दिन ये जो कि स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पर आप आसानी से इसको क्लिक कर सकते हैं, 2 अक्टूबर 2014। तो स्वच्छ भारत मिशन आसानी से इसको आप ऐसे रिलेट करके याद करेंगे तो आसानी से याद रख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांसद आदर्श ग्राम योजना की शुरुआत कब से हुई थी? सांसद आदर्श ग्राम योजना की स्टार्ट हुआ था 11 अक्टूबर 2014 से। ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब से हुई थी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो योजना की स्टार्ट की गई थी ये 22 जनवरी 2005 से स्टार्ट की गई थी। 22 जनवरी 2005 से सॉरी 2015 से स्टार्ट की गई थी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत कब से हुई थी? अब देखिए, प्रधानमंत्री जो मुद्रा योजना की शुरुआत हुई थी 8 अप्रैल 2015 से हुई थी। तो यहाँ पर आप इसको भी याद रख सकते हैं, 8 अप्रैल 2015 प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। तो 15 से मुद्रा याद रख लीजिए, 15 मुद्रा 15 मुद्रा, ऐसे रिलेट करके याद करेंगे तो काफ़ी टाइम तक आप इनको याद रख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उजाला योजना की शुरुआत कब से हुई थी? उजाला योजना की स्टार्ट की गया था ये 1 मई 2015 को स्टार्ट हुआ था उजाला योजना। ओके, तो यहाँ पे इसको भी आप आसानी से याद रख सकते हैं। अब ये आपका मैं कमेंट करके बताइए कि 1 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है। ये भी आपके एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। तो अगर आपको पता है कि 1 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो आप हमें जल्दी से कमेंट करके बताइए ताकि आपका भी रिवीजन यहाँ पे हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, atal pension yojana की शुरुआत कब से हुई थी? atal pension yojana की जो स्टार्ट की गई थी ये 9 मई 2015 से की गई थी। तो देखिए अटल जो penshan yojana स्टार्ट की गई थी 9 मई 2015 से की गई थी, ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज जो कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा की शुरुआत कब से हुई थी? अब प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा जो स्टार्ट किया गया था ये 5 मई 2015 को स्टार्ट किया गया था। तो यहाँ पे इसको भी आप याद रखिए थोड़ा सा, तो पूरे आप देख लीजिए, कवर हो जाएंगे आपके, और हो सके तो आप बिल्कुल इनको याद रख लीजिए, रट लीजिए बिल्कुल, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बनेंगे। इन योजनाओं में से बिल्कुल आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, इससे बाहर बिल्कुल भी आपका क्वेश्चन निकल कर नहीं जाने वाला है। प्रधानमंत्री सुरक्षा योजना की शुरुआत कब से हुई थी? प्रधानमंत्री सुरक्षा जो योजना है इसकी जो स्टार्ट हुआ था 9 मई 2015 से ही स्टार्ट हुआ था, तो इसको भी आप थोड़ा सा देख सकते हैं। स्मार्ट सिटी योजना की शुरुआत कब से हुई थी? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है, हो सकता है आपके एग्जाम में आपको देखने को मिले। अब स्मार्ट सिटी योजना की स्टार्ट जो हुआ था 25 जून 2015 से हुआ था, तो इसको भी आप देख लीजिए थोड़ा सा। डिजिटल इंडिया मिशन की शुरुआत कब से हुई थी? डिजिटल इंडिया मिशन की जो स्टार्ट किया गया था 2 जुलाई 2015 से किया गया था, तो इसको भी आप यहाँ पर देख के आसानी से आप रिलेट करके अगर आप याद करेंगे तो ये आसानी से आप याद कर पाएंगे। 2 जुलाई 2015 से इसकी जो शुरुआत हुई थी डिजिटल इंडिया मिशन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्टअप इंडिया की शुरुआत कब से हुई थी? स्टार्टअप जो इंडिया जो शुरुआत हुई थी इसकी, ये आपकी 16 जनवरी 2016 से हुई थी, तो यहाँ पे इसको भी आप थोड़ा सा देख सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्टैंड अप इंडिया की शुरुआत कब से हुई थी? अब स्टैंड अप इंडिया की जो स्टार्ट किया गया था 5 अप्रैल 2016 को किया गया था, ये भी आप आसानी से याद रख पाएंगे, 5 अप्रैल 2016 स्टैंड अप इंडिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब से हुई? अब देखिए प्रधानमंत्री जो उज्ज्वला योजना की स्टार्ट किया गया था 1 मई 2016 से किया गया था। देखिए अभी हमने 1 मई से अभी आपका और क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं और 1 मई से भी ये भी जो कि योजना स्टार्ट की गई है, तो इन दोनों का अगर आप रिलेट करके याद करेंगे तो आसानी से आप याद कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेरिटेज डेवलपमेंट एंड ऑगमेंटेशन योजना की शुरुआत कब से हुई थी? अब इस योजना की जो स्टार्ट हुआ था, ये शुरुआत की गई थी या तो अगर इसके अगर बात की जाए तो जनवरी 2015 में जो कि इसकी शुरुआत की गई थी, तो यहाँ पे इसको भी आप याद रखिए थोड़ा सा। अगला क्वेश्चन है, नमामि गंगे मिशन की शुरुआत कब से हुई थी? नमामि गंगे मिशन की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 7 जुलाई 2016 से, बिल्कुल मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री प्रवासी तीर्थ योजना की शुरुआत कब से हुई थी? इसकी योजना की जो स्टार्ट किया गया था जनवरी 2019 में किया गया था प्रधानमंत्री प्रवासी तीर्थ योजना की शुरुआत। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी आयुष्मान भारत की शुरुआत कब से हुई थी? आयुष्मान भारत जो योजना स्टार्ट की गई थी वो की गई थी आपकी 25 सितंबर 2018।
तो काफ़ी महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है ये, क्योंकि इससे रिलेटेड भी आपकी क्वेश्चन में एग्जाम देखने को मिलते हैं। 25 सितंबर 2018 आयुष्मान भारत योजना। चलिए तो फ्रेंड्स यहाँ पे टॉप ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन थे वो कवर कर चुके हैं हम, जिसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाने के पूरे चांसेस है वही क्वेश्चन हम कवर किए हैं। यदि आपको लगता है हमारा प्रयास अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Royal Study को। लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।